14 July 2021 के The Hindu analysis में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे टेबल के ऊपर इम्पोर्टेंट न्यूज़ हेडलाइंस तो है ही, इसी के साथ एक बहुत ही इम्पोर्टेंट आर्टिकल है, it's about COVID nineteen third wave. इसके बाद दो आर्टिकल्स इकोनॉमी के साथ जुड़े हुए हैं। लास्ट वाला आर्टिकल जो है ये लिखा है भरत झुनझुनवाला साहब ने। भरत झुनझुनवाला साहब के आर्टिकल्स जो हैं वो मुझे बहुत ही पसंद है, काफ़ी इनोवेटिव होते हैं, काफ़ी आउट ऑफ द बॉक्स इसमें आपको चीज़ें पढ़ने को मिलती हैं। तो जब भी आपको किसी भी न्यूज़पेपर में भरत झुनझुनवाला का आर्टिकल पढ़ने को मिले तो ये मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन है कि उनके आर्टिकल्स को ज़रूर पढ़िएगा। डियर फ्रेंड्स, अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो study iq लेकर आया है एक complete online smart course. Course के interesting features, subjects, demo videos, price, सारी चीज़ें आपको हमारे मोबाइल ऐप के ऊपर से मिल जाएगी। तो आज ही डाउनलोड करें study iq का मोबाइल ऐप। आज के लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए check out my Telegram channel, you can follow me on Facebook as well. अब बात करते हैं न्यूज़ आइटम्स के बारे में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब ने हमारे ओलंपिक प्लेयर्स के साथ एक इंटरेक्शन किया, एंड I am sure इस इंटरेक्शन से हमारे ओलंपिक प्लेयर्स जो हैं उनको काफ़ी मोटिवेशन मिला होगा। प्रधानमंत्री साहब खुद एक बहुत ही इंस्पिरेशनल व्यक्ति हैं, तो I am sure Olympic players जो हैं वो अपने एक बहुत ही पॉजिटिव जोन में आ चुके होंगे because of this interaction with our top leadership. Prime minister Narendra Modi साहब ने ये चिंता भी व्यक्त की है कि जिस प्रकार से हमें कुछ तस्वीरें देखने को मिलती हैं, वीडियोस देखने को मिलते हैं, और आप अगर आपके शहर में या फिर टाउन में भी निकलेंगे तो आपको पता चलेगा कि बहुत सारे लोग जो हैं वो अब कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर फॉलो नहीं करते। बहुत सारे लोगों ने मास्क पहनना छोड़ दिया है, भीड़ में जाने लगे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये बहुत ही ख़तरनाक है। किसी कुछ लोगों की गलती की वजह से पूरे देश खतरे में पड़ सकता है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये कहा है कि जिन डिस्ट्रिक्ट्स में कोविड के केसेस ज़्यादा देखने को मिले थे अब वहाँ पर भी कोविड के नंबर्स जो हैं वो ड्रॉप होने लगे हैं, तो ये एक अच्छी बात है। लेकिन हमें लीनियंट नहीं रहना है, हमें किसी you know कोई गलतफहमी में नहीं रहना है। We have to stay vigilant. National COVID nineteen recovery rate 97.3% तक पहुंच गया है। फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी और उनके काउंटर पार्ट जो हैं भूटान के, उन्होंने मिलकर भीम यूपीआई को भूटान में लॉन्च किया है। तो this is a very positive news for Bhim UPI. दूसरे भी ऐसे कुछ देश हैं जो भीम यूपीआई टेक्नोलॉजी को अपने देश में इंप्लीमेंट करना चाहते हैं, and this is a big success for our country. Union minister Mansukh Mandaviya साहब ने कहा है कि एक मार्केट डेवलपमेंट असिस्टेंस पॉलिसी तैयार की जाएगी जिससे लोग जो हैं, जो किसान हैं, वो अल्टरनेटिव फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल कर सकें।
फिर प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत अभी तक 15.30 lakh metric ton food grain जो है वो अलग अलग जगहों पर हमारे देश में डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। दो स्कीम्स चल रही है, एक है स्वामित्व स्कीम और दूसरी है ई पंचायत प्रोग्राम। तो इन दोनों की तरक्की का एक रिव्यू किया हमारे पंचायती राज और rural development minister Giriraj Singh ने। टोटल वैक्सीनेशन कवरेज की बात करें तो 38.50 करोड़ तक हम पहुंच गए हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब कल वाराणसी की विजिट पर जाने वाले हैं। External affairs minister doctor S Jaishankar ने कंपाला प्रिंसिपल्स के बारे में बात बताई है। तो जब भी आपको इंडिया और अफ्रीका के बारे में कोई प्रश्न पूछा जाता है तो आप कंपाला कंपाला प्रिंसिपल्स का रेफरेंस दे सकते हैं। अब ये कंपाला प्रिंसिपल्स क्या है उसको थोड़ा आप स्टडी कर लीजिएगा। अगर आपको डिफिकल्टी हो रही है तो let me know, तो मैं इसको आपको let's say Saturday को इसको एक्सप्लेन कर दूंगा। सिक्सटी फोर लोगों की मृत्यु हुई है। ये एक बहुत खबर आ रही है, बहुत बुरी खबर आ रही है फ्रॉम इराक। इराक का एक शहर है जिसका नाम है नसीरिया। नसीरिया में कोविड आइसोलेशन यूनिट में आग लगने की वजह से 64 लोगों की मृत्यु हुई है। साउथ अफ्रीका में भी वायलेंस देखने को मिला, पॉलिटिकल वायलेंस, और इसकी वजह से 30 लोगों की मृत्यु हुई है। फ्रांस की कंपटीशन अथॉरिटी ने गूगल के ऊपर 500 मिलियन यूरो का फाइन लगाया है। टूरिज्म मिनिस्टर जी किशन रेड्डी साहब ने यह कहा है कि ब्रिक देश जो है, ब्रिक्स कंट्रीज जो हैं, ब्रिक्स ग्रुप के मेंबर्स, इसमें पांच देश हैं, B for Brazil, R for Russia, I for India, C for China and S for South Africa. तो ये पांच देशों के बीच में जो कॉमन टूरिज्म प्रोडक्ट्स हैं, तो ये कॉमन टूरिज्म प्रोडक्ट्स को हम एक साथ या फिर इसके ऊपर एक साथ काम किया जा सकता है, तो इससे हर किसी का फ़ायदा होगा। आपकी स्क्रीन के ऊपर जो तस्वीर है, इनका नाम है मेरुट सौरभ चौधरी। अब बेगे पढ़े, इनका नाम है सौरभ चौधरी और he is from Meerut, right. माफ़ कीजिएगा, यहाँ पर मैंने एक छोटी सी गलती कर दी, जल्दी जल्दी पढ़ने के चक्कर में ऐसा कभी कभी हो जाता है। तो सौरभ चौधरी जो हैं वो एक शूटर हैं। उन्होंने टोटल 21 मेडल्स जीते हैं, 14 गोल्ड मेडल्स हैं, 5 सिल्वर्स हैं और 2 ब्रॉन्ज मेडल्स हैं। um, उनके पेरेंट्स, उनके सिबलिंग्स, उनके कोच, सभी का कहना यह है कि वो ओलंपिक में डेफिनेटली और hopefully I would say gold medal जीतेंगे, और मेरी प्रार्थना भी यही है कि वो गोल्ड मेडल ही जीतें। अब मैं एक चीज़ यहाँ पर ऐड करना चाहता हूँ। मैंने इससे पहले भी आपको बताया था कि शूटिंग जो गेम है उससे हम बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं। ओलंपिक लेवल तक अगर कोई व्यक्ति शूटिंग कंपटीशन में पहुंचता है तो अलग-अलग देश के जो भी शूटर्स हैं तो उनकी ट्रेनिंग, उनकी फिजिकल ट्रेनिंग, उनकी उनकी जो शूटिंग को लेकर ट्रेनिंग है, ये सारी चीज़ें जो हैं वो वर्ल्ड क्लास लेवल की ही होती हैं। लेकिन फिर भी कुछ लोग अच्छा परफॉर्म कर पाते हैं और कुछ लोग जो हैं उनको कोई मेडल नहीं मिलता है। मिलीमीटर्स में आपकी हार और जीत तय होती है। शायद दूसरा ऐसा कोई भी स्पोर्ट्स या फिर कोई गेम नहीं है जिसमें इतने कम मार्जिन से जीत और हार तय हो। तो एक बहुत ही डिफ़िकल्ट स्पोर्ट है और यहाँ तक पहुँचने से पहले आपको कितनी सारी हार का सामना फेस करना पड़ता है। तो जो शूटर्स होते हैं उनकी कहानी काफ़ी मोटिवेशनल होती है और काफ़ी रियल और इंस्पिरेशनल होती है कि इतने सारे फेलियर्स के बाद भी वो लोग आगे बढ़ते रहते हैं और you know gold medal तक, सिल्वर या फिर ब्रॉन्ज तक पहुंचते हैं। तो अपने आप में वो एक बहुत बड़ी, डेफिनेटली बहुत बड़ी बात है। Moving on to opinion editorials, averting super spreaders, Times of India का ये आर्टिकल है। उत्तराखंड सरकार ने यह तय किया है कि जो कंवर यात्रा है उसको इस साल कैंसिल किया जाएगा। लास्ट ईयर भी इसको कैंसिल किया गया था और thank you very much Uttarakhand government कि आपने ये डिसीजन लिया। ये एक काफ़ी अच्छा डिसीजन है, पॉजिटिव डिसीजन है। कोविड पॉजिटिव से तो अच्छा यही है कि इस प्रकार की यात्राएं या फिर इस प्रकार के जो भी अलग-अलग, चाहे Hindu, Muslim, Christian, X Y Z, जो भी अलग-अलग रिलीजियस फेस्टिवल्स हैं, उनको अगर हम कुछ सालों तक सेलिब्रेट ना करें तो इसमें इतना कोई ख़ास फ़र्क जो है वो नहीं पड़ेगा। हाँ, इकोनॉमी के ऊपर इसकी थोड़ी बहुत इम्पैक्ट देखने को मिलेगी, लेकिन अगर हम ज़िंदा रहेंगे तो फिर सारी चीज़ें कर पाएंगे। अगर ज़िंदगी ही नहीं है तो फिर ये सारी चीज़ें जो हैं वो कोई काम की नहीं रहती हैं। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट को भी उत्तराखंड सरकार से ऐसे लेसन्स लेने की आवश्यकता है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब ने भी चिंता व्यक्त की है। एज you know, हमने अभी बात की और उन्होंने भी बताया कि मार्केट्स में की जो तस्वीरें उनको देखने को मिल रही है तो काफ़ी भीड़ और लोग जो हैं वो मास्क नहीं पहन रहे हैं, रेस्टोरेंट्स और बहुत सारी जगहों पर हमें भीड़ देखने को मिलती है एक्सेट्रा। अब यहाँ पर मैं एक और चीज़ ऐड करना चाहूँगा कि यहाँ पर सिर्फ लोगों का कसूर नहीं है। हम हमारे जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनको क्या कहते हैं? हम कहते हैं नेता, पॉलिटिकल लीडर्स, इज़न्ट इट? वो जो करते हैं उस चीज़ों को बहुत सारे लोग मिररिंग करते हैं। मिररिंग यानी कि किसी ने कुछ किया तो उसी मीन्स किसी फेमस सेलिब्रिटी ने या फिर पॉलिटिशियन ने कुछ किया तो फिर बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो उनको कॉपी करने की या फिर उनके जैसा बनने की या फिर उनके जैसा करने की कोशिश करते हैं। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग आजकल ये भी एक ट्रेंड है कि एक साथ तीन चार कार लेकर जाते हैं, उनको ऐसी फीलिंग आती है कि it's like you know एक पूरा एक काफिला जा रहा है किसी इंपॉर्टेंट व्यक्ति का। But anyway, the reason I am saying this thing कि ऐसा लोग करते हैं क्योंकि बहुत सारी जगहों पर इलेक्शंस हुए, कई जगहों पर स्टेट लेवल के इलेक्शन हुए, असेंबली इलेक्शंस, कई जगहों पर कॉरपोरेशन के इलेक्शंस हुए और अलग अलग जगहों पर अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ के लीडर्स ने, यहाँ पर मैं किसी एक पार्टी की बात नहीं कर रहा हूँ, I am not just talking about West Bengal में बीजेपी और टीएमसी और कांग्रेस ने क्या किया। हर एक क्षेत्र में जहाँ जहाँ पर अलग अलग इलेक्शंस हुए हैं वहाँ वहाँ पर जो भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके लोगों ने, कुछ समय पहले की बात है, काफ़ी लीनियंसी बरती थी। ना तो वो मास्क पहनते थे, बड़ी भीड़ इकट्ठा होती थी। पॉलिटिकल पार्टीज़ के कार्यालय के बाहर अगर आप जाएं तो आपको देखने को मिलेगा कि कितने सारे लोग जो हैं वो वहाँ पर इकट्ठा होते थे। कुछ समय पहले की बात है, सेकंड वेव स्टार्ट हुई उससे पहले की मैं बात कर रहा हूँ, जब कोविड के केसेस जो हैं वो ड्रॉप होने लगे थे, तो लोकल इलेक्शंस थे और I was going out for a sort of evening walk, in fact night walk, कुछ दस साढ़े दस बज गए थे, तो I was I was out, मैं वॉकिंग के लिए निकला और uh, मेरे घर से इतना दूर नहीं, वहाँ पर एक बहुत बड़ा, एक पर्टिकुलर पार्टी का बहुत बड़ा कार्यालय है, तो वहाँ पर मैंने जो सीन देखा, वहाँ पर जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोग हैं वो you know groups में बैठे हुए थे और कितनी सारी कार्स वहाँ वहाँ पर भीड़ थी। वैसे आप ये कहेंगे कि उस टाइम पर तो रात को दस बजे के बाद या फिर नौ बजे के बाद जाने की परमिशन नहीं थी, हाँ वो बात थी, लेकिन वो सिर्फ पेपर के ऊपर था, रियलिटी में इस प्रकार की मीटिंग्स जो हैं वो हर जगह पर चल रही थी। तो ये एक चीज़ ऐसी है जो मैंने खुद ने देखी है, I am sure आपने भी ऐसी चीज़ें जो हैं वो कहीं ना कहीं देखी होगी। तो पॉलिटिकल पार्टीज़ ने जो किया उसकी वजह से भी इवेंट, ये जो कोविड है वो काफ़ी स्प्रेड हुआ और अब पॉलिटिशियंस जो हैं, इसमें सभी पॉलिटिशियंस आ गए, अब वो कह रहे हैं कि लोगों को प्रॉपर एक बिहेवियर करना चाहिए, तो जब तक वो चीज़ों को नहीं करेंगे तब तक लोग भी उसको इतना सीरियसली नहीं लेंगे। ये चीज़ हम सबको समझने की आवश्यकता है। कोविड की एक बात है कि कोविड जो है वो ऐसा नहीं कहता कि ये हिंदू हैं, ये मुसलमान हैं, ये क्रिश्चियन है, ये पारसी हैं, या फिर ये शॉपिंग करने के लिए निकला है, ये एक टूरिस्ट है तो इसको छोड़ दो, ये एक you know pilgrimage के ऊपर निकला है, एक धार्मिक यात्रा के ऊपर निकला है तो इसको नहीं, ऐसा नहीं है। कोविड नाइन्टीन को तो क्राउड बहुत ही पसंद है, जहाँ पर क्राउड होगा वहाँ पर कोविड नाइन्टीन स्प्रेड होगा। कुंभ मेला भी एक सुपर स्प्रेडर इवेंट बन गया, इजंट it? तो ये सारे इस प्रकार के त्यौहार, इस प्रकार के इवेंट्स को हमें कुछ सालों के लिए, कुछ समय के लिए हमें डिले कर देना चाहिए। सऊदी अरेबिया के बारे में हम देखते हैं कि सऊदी अरेबिया एक बहुत ही you know एक इस्लामिक कंट्री है और इस्लामिक कंट्री में इस्लाम के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक लीडर है, इस्लामिक देशों का भी एक लीडर है सऊदी अरेबिया। तो सऊदी अरेबिया देश जो है एक मोनार्की है, राजाशाही है वहाँ पर, और वहाँ पर भी आप देखेंगे कि जो हज की यात्रा है उसके लिए सऊदी अरेबिया जैसे देश ने भी ये तय किया है कि जिनको फुल वैक्सीनेशन मिला है, सो सिक्सटी थाउजेंड लोकल रेसिडेंट्स को ही हज की यात्रा पर जाने की अनुमति मिलेगी। बाहर से आने वाले लोग जो हैं, अलग अलग देश से आने वाले लोग हैं, उनको परमिशन नहीं मिलेगी। तो एक राजाशाही जैसा देश जो है, मीन्स इतना धर्म को इम्पोर्टेंस देने वाला देश जो है, अगर वो ये चीज़ कर सकता है तो हमारा देश तो सेक्युलर और डेमोक्रेटिक देश है, हमें तो एक और ज़्यादा अच्छी समझदारी जो है वो दिखानी चाहिए। Every exception opens the door to another, right? जितनी हम लापरवाही बरतेंगे उतना ही ये ज़्यादा स्प्रेड होगा। RBI's tightrope, Indian Express का ये आर्टिकल है। The latest data which shows that uh, contrary to expectations, retail inflation actually eased marginally in June seems to justify the MPC's stance of maintaining the status quo. Uh, बहुत सारे लोगों को शायद इसमें बहुत सारे शब्द समझ में ना आए हों, तो let me throw some more light on it. MPC यानी कि मॉनिटरी पॉलिसी कमिटी। एमपीसी के टोटल छः मेंबर्स रहते हैं। इसमें तीन मेंबर्स आरबीआई के होते हैं, जिसमें आरबीआई के गवर्नर भी शामिल हैं, और तीन मेंबर्स जो हैं इनको गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। तो ये टोटल छः मेंबर मिलकर डिसीजन लेते हैं, और इन केस अगर इनके बीच में कोई टाई होता है, तीन मेंबर कहते हैं ये और तीन मेंबर कहते हैं नो, तो फिर आरबीआई के गवर्नर जो फाइनल कहेंगे वो डिसीजन मानना पड़ेगा। तो इस प्रकार से एमपीसी जो है वो डिसीजन लेता है। अब एमपीसी के डिसीजंस किस प्रकार के होते हैं कि इंटरेस्ट रेट या फिर जो रेपो रेट है उसको कम करना, रिवर्स रेपो रेट को कम करना, ज़्यादा करना, तो ये सारी चीज़ों के डिसीजंस जो हैं वो मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी लेती है। पैसों के लिए मॉनिटरी यानी कि मनी, मनी के साथ जुड़ी हुई जो पॉलिसी है उसको डिसाइड करने वाली एक कमेटी जिसका नाम है एमपीसी। ओके, अब स्टेटस क्यो मेंटेन करना यानी कि ना तो रेपो रेट को कम किया ना तो इंक्रीज किया। पिछले कुछ समय से हमने देखा कि रेपो रेट और सारी चीज़ों को एक ही लेवल पर स्टेटस क्यो मेंटेन किया, जैसा था वैसा ही रखा है। अब इन्फ्लेशन, रिटेल इन्फ्लेशन जो है ये थोड़ा बहुत, थोड़ा मार्जिनली, यहाँ पर शब्द है मार्जिनली, जून में मार्जिनली ईज हुआ, ईज यानी कि थोड़ा ड्रॉप हुआ, ये जो पहले था उससे थोड़ा कम हुआ है। अब मॉनिटरी पॉलिसी ने, मॉनिटरी पॉलिसी या फिर एमपीसी जो है, एमपीसी ने कट इसलिए नहीं किया क्योंकि एमपीसी का ये मानना है कि ये जो महंगाई है वो टेम्पररी है, थोड़े समय के बाद ये धीरे धीरे वापस बैक टू नॉर्मल हो जाएगी। कुछ एनालिस्ट का कहना ये था कि एमपीसी जो है वो इन्फ्लेशन के ऊपर फोकस करेगी या फिर इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने की कोशिश करेगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने यह तय किया है कि वो ग्रोथ के ऊपर ही फोकस रखेगी। ग्रोथ के ऊपर फोकस इसलिए क्योंकि लॉकडाउन की वजह से जो हमारी इकोनॉमी ड्रॉप हुई है, तो कैसे जल्द से जल्द इसको एक पिकअप मिले, इसके ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस जो है वो एमपीसी का रहेगा। और ऐसा करने में अगर इन्फ्लेशन थोड़ा बढ़ जाता है तो जिस प्रकार से एमपीसी काम कर रही है तो यही हम कह सकते हैं कि थोड़ा थोड़ी महंगाई भी अगर बढ़ जाए तो चलेगा, लेकिन ग्रोथ जो है वो अच्छा होना चाहिए। The status quo on both the benchmark policy rate and the accommodative stance will be maintained as the MPC will look through the spurt in inflation in the near term, threatening it as transitory in nature. Uh, beg your pardon, treating it as a transitory in nature. जो मैंने आपको समझाया कि इन्फ्लेशन के बारे में एमपीसी का मानना यह है कि ये ट्रांजिटरी है, थोड़े टाइम के लिए महंगाई बढ़ेगी, उसके बाद धीरे धीरे महंगाई जो है वो कंट्रोल में आ जाएगी और ग्रोथ जो है वो आगे चलता रहेगा। नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने जो डेटा रिलीज़ किया है रिटेल इन्फ्लेशन का, तो ये 6.26% रहा जून में। It was bit higher. मई महीने की बात करें तो वो थोड़ा ज़्यादा था। अब कोर इन्फ्लेशन, यहाँ पर कुछ ऐसे शब्द हैं जो मैं आपको समझाना चाहूँगा। कोर इन्फ्लेशन जो है, कोर इन्फ्लेशन में आप फूड और फ्यूल की प्राइस को ऐड नहीं करते, इसके अलावा की जो चीज़ें हैं उसको देखा जाता है, उसका एनालिसिस किया जाता है और जो एक रेट निकलता है तो उसको, उन चीज़ों को कहते हैं कोर इन्फ्लेशन। कोर इन्फ्लेशन यानी कि कुछ ऐसी चीज़ें जो जो स्टेबल हैं, स्टेबल इन द सेंस वो फॉर एग्जांपल फूड और फ्यूल जो है इसकी प्राइस अप एंड डाउन होती रहती है क्योंकि सप्लाई के साथ इसका एक रिलेशन है। फूड का प्रोडक्शन अच्छा हुआ तो फिर प्राइस कम हो जाएगी, फ्यूल का प्रोडक्शन अगर वर्ल्ड लेवल पर ज़्यादा हो रहा है तो फिर उसकी प्राइस कम हो जाएगी, अगर कम प्रोडक्शन हो रहा है तो प्राइस बढ़ जाएगी। तो ये वोलेटाइल है, ये अप डाउन होते रहते हैं, लेकिन दूसरी चीज़ें जो हैं वो रीजनेबली Static रहती हैं, उसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो इतनी ज़्यादा वोलेटाइल नहीं होती है। तो कोर इन्फ्लेशन जो है उसकी बात करें तो वो भी थोड़ा स्टिकी रहा, राइट, और स्टिकी इन द सेंस थोड़ा ज़्यादा रहा और थोड़ा बहुत मॉडरेट हुआ है, 6.19% रहा है। वैसे जो आरबीआई को एक रेंज दी गई है सरकार के द्वारा, सरकार ने आरबीआई को ये कहा है कि आपको ग्रोथ के ऊपर फोकस करना है और आपको इन्फ्लेशन जो है उसको इस रेंज में रखना है। इन्फ्लेशन 4% के आसपास होना चाहिए, मैक्सिमम 6% और मिनिमम 2%, इससे कम नहीं होना चाहिए और इससे ज़्यादा इन्फ्लेशन नहीं होना चाहिए। लेकिन फ़िलहाल इन्फ्लेशन जो है वो लिमिट से ज़्यादा है। अब इन्फ्लेशन यानी कि महंगाई जब ज़्यादा होती है तो होता क्या है, इसकी इम्पैक्ट ऐसी होती है कि I give you example of petrol, right, fuel जो हम सब यूज़ करते हैं। अब फ्यूल की प्राइस जब ज़्यादा होती है तो लोग सोच समझ कर फ्यूल का इस्तेमाल करेंगे। अगर फ्यूल की प्राइस लगभग सौ रुपये के आसपास जो चल रही है, तो आप अगर ट्रैफिक सिग्नल पर हैं तो you will turn off your motorcycle या फिर कार, आप कार बंद कर देंगे, मोटरसाइकिल को बंद कर देंगे। इफ़ यू सी कि दो मिनट का वेटिंग टाइम है तो बहुत सारे लोग जो हैं वो व्हीकल को बंद कर देते हैं, क्योंकि क्यों दो मिनट तक ऐसे ही फ्यूल को वेस्ट करना, इजंट इट? अगर फ्यूल की प्राइस बहुत ही कम होती, बहुत ही लेट्स से पचास रुपये पर लीटर होते, तो मोटरसाइकिल्स का तो छोड़ दीजिए, लेकिन कार जो हैं तो वो अपना एयर कंडीशन ऑन रखते हैं और बंद नहीं करेंगे कार को, क्योंकि इतना कोई ख़ास फ़र्क उनके पॉकेट के ऊपर होता नहीं है because of low fuel price. तो ये एक चीज़ हो गई कि कंजम्पशन जो है वो बढ़ जाता है या फिर कम हो जाता है बिकॉज ऑफ प्राइस। खाने पीने की चीज़ें सोच लीजिए, अब महंगाई बढ़ चुकी है तो बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो एवरी संडे बाहर खाना खाने के लिए जाते हैं या फिर बाहर से खाना मंगवाते हैं, तो वो भी अब सोचेंगे कि पहले आप खाना मंगवाते थे चार लोगों के लिए तो it used to cost you fifteen hundred to two thousand rupees. अब अगर आपको थ्री थाउजेंड रुपीज़ पे करने पड़ रहे हैं तो फिर आप सोचेंगे कि महीने में दो बार मंगाएंगे, क्योंकि सारी चीज़ें मीन्स ओवरऑल दूसरी चीज़ें भी एक्सपेंसिव हो चुकी हैं। तो ऐसी ऐस, ऐसे इन्फ्लेशन की वजह से ऐसा होता है कि आपका कंजम्पशन जो है वो कम हो जाता है, और कंजम्पशन जब कम होता है तो प्रोडक्शन भी क्यों ज़्यादा किया जाए। कुछ टाइम के बाद कंपनीज को भी पता चल जाएगा कि वो ज़्यादा प्रोडक्शन कर रहे हैं तो फिर मार्केट में उतनी खास कोई डिमांड है नहीं, और हर किसी के ये पूरी साइकिल जो है वो स्लो हो जाती है, इकोनॉमी की पूरी साइकिल स्लो हो जाती है। तो ये ग्रोथ के लिए अच्छी बात नहीं है। तो जो हम अचीव करना चाहते हैं, हम अचीव क्या करना चाहते हैं? अच्छे ग्रोथ को, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से और कोविड की वजह से ग्रोथ में एक ड्रॉप आया, तो अब हम इसको अगर एक पिकअप देना चाहते हैं तो इन्फ्लेशन कंट्रोल में रहना बहुत ही ज़रूरी है। आई होप ये कुछ बहुत ही बेसिक चीज़ों के बारे में मैंने बात की है, लेकिन आई होप कि वे सारे स्टूडेंट्स जिनको इन सारी चीज़ों के बारे में पता नहीं था उनको थोड़ा बहुत ज्ञान आज जो है वो मिला होगा। Moving on to last yet one of the most important article of the day, increase consumption by Indians. ये फ्री प्रेस जर्नल का एक आर्टिकल है, जैसे मैंने बताया कि भरत झुनझुनवाला साहब का लिखा हुआ ये आर्टिकल है। पिछले पाँच छः सालों से या फिर उससे भी ज़्यादा सात सात आठ साल हो गए हैं, जब भी मुझे भरत झुनझुनवाला का कोई भी आर्टिकल पढ़ने को मिलता है मैं उसको पढ़ता ही हूँ, और आज तक कभी भी उन्होंने मुझे निराश नहीं किया है। बहुत ही आउटस्टैंडिंग राइटर हैं और प्रोफेसर रह चुके हैं। I think he was in I I M, but anyway let's start this discussion. हमारे फॉर्मर या फिर ex chief economic adviser Arvind Subramanian साहब ने ये कहा कि अगर हमें हमारी इकोनॉमी को जंप स्टार्ट करना है, अगर हमें वो ग्रोथ चाहिए, तो हमें एक्सपोर्ट्स के ऊपर फोकस करना चाहिए, क्योंकि डोमेस्टिक मार्केट जो है वो हमारी काफ़ी छोटी है। दुनिया की 18 परसेंट, लगभग 18 परसेंट पॉपुलेशन हमारे देश में रहती है। आपको दुनिया के सबसे अमीर लोग और दुनिया के सबसे गरीब लोग, ये पूरी रेंज, ये पूरी वैरायटी आपको हमारे देश में देखने को मिलेगी। तो कोई भी प्रोडक्ट अगर आप लॉन्च करें भारत में, अगर आपके तीन चार लाख कस्टमर हो गए, then you would be you know hit business. तो उनका यहाँ पर यह कहना है कि हमें फोकस जो है वो एक्सपोर्ट्स के ऊपर करना चाहिए, डोमेस्टिक मार्केट के ऊपर कम। ये उनका एक विचार है। इंटरनेशनल बैंक जेपी मॉर्गन का यह कहना है कि अगर हमें इकोनॉमी को जंप स्टार्ट करना है, ये एक दूसरा विचार दूसरे बैंक से आ रहा है कि अगर हमें इकोनॉमी को जंप स्टार्ट करना है तो गवर्नमेंट को इन्वेस्टमेंट के ऊपर खर्च करना चाहिए, जिसको हम कहते हैं गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट करेगी चीज़ों के ऊपर, रोड्स बनाएगी, ब्रिजेस बनाएगी, इलेक्ट्रिसिटी को स्प्रेड करेगी, इंटरनेट को स्प्रेड करेगी, एक्सेट्रा। ये सारी चीज़ें जब गवर्नमेंट करेगी तो इसकी वजह से लोगों को जॉब्स जनरेट होगी, लोगों के पास पैसे आएंगे और फिर वो खर्च करेंगे और इकोनॉमी जंप स्टार्ट हो जाएगी। हमें हमें ये चीज़ पता होगी, I am sure, कि जब कोविड की शुरुआत हुई तब काफ़ी एक नेगेटिविटी चल रही थी चाइना के प्रति। हमारे देश में तो है ही because of this LAC issue, जिस प्रकार से चाइना मिसबिहेव कर रहा है तो लोग, देश के लोग जो हैं वो चाइना को इस चीज़ की वजह से नफरत करने लगे हैं। और ट्रम्प साहब थे उस टाइम पर यूएसए में, तो उन्होंने चाइना वायरस कहा और चाइना के ऊपर इल्ज़ाम लगाया और वुहान से ये स्टार्ट हुआ एक्सेट्रा। ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी है और समझी है और I am sure आपको पता होगा। अब दुनिया का ये कहना था और बहुत सारे बड़े बड़े एनालिस्ट का कहना यह था कि इस चीज़ की वजह से अब चाइना का डाउनफॉल की स्टार्ट हो जाएगी और चाइना हमने भी आर्टिकल्स ऐसे डिस्कस किए, लेकिन रियलिटी कुछ अलग है। United Nations Conference on Trade and Development UNCTAD का कहना है कि चाइना का जो एक्सपोर्ट्स हैं वो 2021 के फर्स्ट क्वार्टर की बात करें, जनवरी, फरवरी और मार्च, ये तीन महीनों में जो चाइना ने चीज़ें एक्सपोर्ट की हैं ये 2019 के मुकाबले कोविड से पहले का जो एक्सपोर्ट था चाइना का, उससे ज़्यादा एक्सपोर्ट चाइना ने 2021 में इन तीन महीनों में किया है। फिर ये भी कहते थे कि चाइना में से बहुत सारी कंपनी अब चाइना को छोड़कर चली जाएगी, चाइना एग्जिट और quit China and leaving China और ये सारी चीज़ें चल रही थी। कुछ कंपनीज बाहर भी गई। जापान ने भी एक ऐसी स्कीम निकाली कि अगर आप चाइना से शिफ्ट होकर दूसरे देश में शिफ्ट होना चाहते हैं तो फिर आपको कुछ इंसेंटिव दिया जाएगा, चाइना जापान की सरकार आपको पैसे देगी एक्सेट्रा। तो क्या ये सारी कंपनीज जो है वो भारत में आ गई? The answer is no.
इसमें ऐसा नहीं है कि भारत कैपेबल नहीं है, लेकिन भारत के कॉम्पिटिटर्स भी हैं, हमसे आगे भी कुछ देश हैं। Vietnam for example, mobile manufacturing में आज से मैं आपको बताऊं 12-13 साल पहले 2009 के आसपास भारत और वियतनाम लगभग equal amount of mobile phones पैदा करते थे। आज हमसे कई गुना ज़्यादा मोबाइल फ़ोन्स जो हैं, अच्छी टेक्नोलॉजी वाले मोबाइल फ़ोन्स, लेटेस्ट फ़ोन्स जो हैं वो वियतनाम एक्सपोर्ट कर रहा है, क्योंकि बना रहा है और फिर एक्सपोर्ट कर रहा है, क्योंकि वियतनाम जो है उन्होंने कुछ चेंजेस किए, कुछ रिफॉर्म्स जो कहते हैं वो रिफॉर्म्स लेकर आए, जिसके जिस जिसकी वजह से कंपनीज के लिए ये ईजी हो जाता है कि वो वियतनाम में अपना प्रोडक्शन करें। वियतनाम के इतिहास को देखेंगे तो यूएसए के साथ जुड़ा हुआ एक इतिहास रहा है उनका, तो इंग्लिश स्पीकिंग पॉपुलेशन भी है वहाँ पर, तो वेस्टर्न वर्ल्ड के बहुत सारे देश जो हैं वो वियतनाम में शिफ्ट होने के लिए या फिर अपनी कंपनी को शिफ्ट करने के लिए तैयार रहते हैं। तो भारत को ये भी कंपटीशन फेस करनी। बांग्लादेश की बात करें तो कपड़ों में बांग्लादेश अब हमसे भी आगे निकल चुका है, कपड़ों के एक्सपोर्ट में, गारमेंट एक्सपोर्ट में। तो बहुत सारे ऐसे देश हैं जिनके पास उनकी खुद की स्पेशलिटीज़ हैं, तो ऐसा नहीं है कि सारा बिजनेस भारत में आ जाएगा, और ऐसा भी नहीं है कि कुछ आ ही नहीं रहा है, लेकिन जो बातें हो रही थी उतना कोई ख़ास डिफरेंस हमें देखने को नहीं मिला है। इस आर्टिकल में भरत झुनझुनवाला लिखते हैं कि मुंबई के एक एक्सपोर्टर जो हैं, उन्होंने कहा कि उनको कोई एक कंसाइनमेंट बाहर से मंगवाना था और कंसाइनमेंट जो है वो टाइम पर पहुंच गया, भारत के पोर्ट तक पहुंच गया, और फिर वहाँ के जो कस्टम्स ऑफिसर हैं उन्होंने ये तय किया कि वो पूरे कंसाइनमेंट को चेक करना चाहेंगे, देखना चाहेंगे कि जो क्वांटिटी उन्होंने डिक्लेयर की है ये क्वांटिटी बराबर है या नहीं। तो ऐसी जो पूरा कंटेनर खोल के एक एक चीज़ को वेट जो उसका किया जाता है, उसका वज़न किया जाता है, तो ऐसा करने में लगभग दो दिन लग जाते और एक्सपोर्टर जो हैं उसको एक बहुत बड़ा नुकसान फेस करना पड़ता और ह्यूज पेनल्टी उसको लगती। तो ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए उस एक्सपोर्टर ने पचास हज़ार रुपये की रिश्वत दी और कंसाइनमेंट को ऑन द स्पॉट क्लियर किया गया। यही व्यक्ति ने, इसी व्यक्ति, इसी एक्सपोर्टर ने यह भी कहा कि सरकार ने बहुत सारी जगहों पर जो करप्ट ऑफिशियल्स थे उनको हटाकर अच्छे ऑनेस्ट ऑफिशियल्स को भी पोस्ट किया है। तो ये है सिचुएशन हमारे एक्सपोर्ट्स की। अगर हम चीज़ों को एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, जो अरविंद सुब्रमण्यम साहब का जो सजेशन था कि हमें फॉरेन की मार्केट के ऊपर ज़्यादा फोकस करना चाहिए, तो आप टाइम पर चीज़ें जो हैं वो एक्सपोर्ट भी हम नहीं कर पा रहे हैं।
तो इसके लिए हमें चाहिए एक ऐसी एक ऐसी सिस्टम क्रिएट करनी होगी। देखिए, जो करप्शन, जो करप्टेड लोग हैं उनके काफ़ी कनेक्शंस भी अच्छे रहते हैं, बड़े बड़े कनेक्शंस, बहुत ही हम कहते हैं ना कि पहुंचा हुआ आदमी है, तो ऐसी चीज़ें होती है। तो आप उनको इतना ईजिली उनको हटा देना या फिर एक दिन में आप उनको हटा देंगे तो that is, ये नहीं होता है। This is this is real India, ऐसा नहीं होता है। तो आपको जितना जितने हो सके उतने ऑनेस्ट ऑफिशियल्स को टॉप पोजीशन पर बैठाना होगा और बॉटम लेवल पर जो लोग हैं उनको इतना आपको एम्पावर करना पड़ेगा कि अगर कोई ऐसा, जस्ट इमेजिन के ये जो एक्सपोर्टर है उनके पास ऐसी फैसिलिटी होती कि वो डायरेक्टली प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में किसी को कॉल करके या फिर ये कंप्लेंट बुक करवाते कि भाई ये पैसा मांग रहा है और ये ऐसी सिचुएशन है, और उस टाइम पर डायरेक्टली प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में से उस पर्टिकुलर कंसाइनमेंट को क्लियरेंस मिल जाता। अगर ऐसी सिचुएशन होती तो करप्शन जो है, मीन्स ऐसा अगर होने लगे तो फिर आपका जो ये करप्शन और ये सारे इश्यूज हैं वो ख़त्म हो जाएंगे और टाइम पर आपका सामान जो है वो भारत के पोर्ट से बाहर और बाहर के पोर्ट से भारत तक पहुंच पाएगा। दूसरी चीज़, सेंसेक्स को अगर हम देखें, हमारी स्टॉक मार्केट, तो स्टॉक मार्केट काफ़ी ग्रो हो रही है, लेकिन ओवरऑल हमारा ग्रोथ जो है वो 2014 से कंटिन्यूसली डिक्लाइन हो रहा है। तो ऐसी सिचुएशन क्यों है? सेंसेक्स जो है अगर ये एक्सपांड हो रही है, सेंसेक्स अगर प्रॉफिटेबिलिटी जनरेट करे तो इसका मीन्स सेंसेक्स अगर ज़्यादा नंबर्स तक पहुंच रही है तो इसका मतलब ये है कि हमारी जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं उनका प्रॉफिट काफ़ी अच्छा है। बड़ी कंपनीज जो हैं उनको डीमोनेटाइजेशन की इतनी कोई ख़ास इम्पैक्ट नहीं हुई। डीमोनेटाइजेशन की वजह से छोटी इंडस्ट्रीज़, छोटी कंपनीज जो हैं जो कैश में काम करते थे उनको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हुआ है। फिर जीएसटी, और यहाँ पर मैं बता दूं ये जो उस टाइम पर अरविंद सुब्रमण्यम साहब जो हैं वो चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र थे, तो आज जो उनका पॉइंट है इस आर्टिकल में भरत झुंझुनवाला कहते हैं, and we agree as well with him कि यहाँ पर जो वो कह रहे हैं कि एक्सपोर्ट करना चाहिए और ये सारी चीज़ें, लेकिन उनके ही द्वारा सजेस्टेड कुछ पॉलिसीज़ की वजह से ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिली। तो एनीवे, डिमोनेटाइजेशन की वजह से छोटी इंडस्ट्रीज़ को काफ़ी इम्पैक्ट हुई। अब जीएसटी आई, और जीएसटी जो है, ये means I am not saying GST is a bad thing, लेकिन जीएसटी की वजह से हुआ ये कि पहले आपको ऑक्ट्रॉय और ये सारी चीज़ें पे कर पे करनी पड़ती थी, तो बड़ी कंपनीज जो हैं उनका दायरा तो था लेकिन डिफ़िकल्टी तो होती थी उनको एक स्टेट से दूसरे स्टेट तक सामान पहुंचाने में। तो छोटी छोटी कंपनीज जो हैं वो लोकल सामान आपके राज्य में ही एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में छोटी छोटी कंपनीज का एक प्रकार से दबदबा था। लेकिन अब जीएसटी के आने के बाद बड़ी कंपनीज जो हैं वो पूरे देश में अलग अलग कोनों तक अपना सामान जो है वो बेच सकती हैं। तो बड़ी कंपनीज के साथ कंपटीशन फेस नहीं कर पा रही हैं छोटी इंडस्ट्रीज, तो ये भी एक इम्पैक्ट है। दूसरी चीज़, जो कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है तो जेसीबी, सीमेंट, स्टील, ये सारी चीज़ें बड़ी बड़ी कंपनीज बनाती हैं। तो क्योंकि छोटे बिजनेसेस, डीमोनेटाइजेशन, जीएसटी की इम्पैक्ट, तो ये सारी चीज़ों की वजह से इनका एम्प्लॉयमेंट कम हुआ है और एम्प्लॉयमेंट कम होने की वजह से डिमांड कम हुई है और इसकी वजह से डोमेस्टिक जो एक डोमेस्टिक इंडस्ट्री है उसमें एक स्लम्प हमें देखने को मिल रहा है। सर्विस सेक्टर की बात करें तो सर्विस सेक्टर में भी हमें एक ड्रॉप देखने को मिला है। जो परचेज मैनेजर्स इंडेक्स को देखें तो 55.3 था फरवरी में, ये कम होकर 54.6, तो सर्विस सेक्टर भी धीरे धीरे डाउन जा रहा है। तो तीन जगहों पर we are facing problem, export, domestic और service. Exports are down because of strange stranglehold of bureaucracy. Domestic market down है क्योंकि गवर्नमेंट की कुछ ऐसी पॉलिसीज़ हैं जिनकी इम्पैक्ट हुई, और सर्विस सेक्टर इसलिए डाउन है क्योंकि जो सर्विस सेक्टर है वो हमारे देश में तो इम्पोर्टेंट है ही, लेकिन इसी के साथ साथ जो जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उसमें जो हम सेवाएं देते हैं तो एक लंबे समय से वहाँ पर भी लॉकडाउन और ये सारी सिचुएशन थी, तो उसकी वजह से भी सर्विस सेक्टर जो है वो डाउन है, इसकी एक इम्पैक्ट देखने को मिली है। तो यहाँ पर सजेशन ये दिया गया है कि ब्यूरोक्रेसी को तो कंट्रोल करना थोड़ा डिफिकल्ट रहेगा, लेकिन कुछ हम ऐसी नई पॉलिसीज़ लेकर आ सकते हैं, जैसे हमने डिस्कस किया कि बॉटम से लोगों को एम्पावर किया जाए, ऊपर से ऑनेस्ट ऑफिशियल्स हो, तो शायद हम करप्शन को थोड़ा कम कर सकें। इन्वेस्टमेंट जो है ये इंपॉर्टेंट है, लेकिन इन्वेस्टमेंट छोटे शहरों में होना चाहिए, छोटे टाउन्स में होना चाहिए। रोड्स हैं, इलेक्ट्रिसिटी, ये सारी चीज़ों की वजह से छोटे टाउन में एक पिकअप देखने को मिलेगा। और सर्विस सेक्टर के बारे में फॉर एग्जांपल एजुकेशन की बात करें तो यहाँ पर सजेस्ट करें कि एक वाउचर सिस्टम होनी चाहिए कि जो स्टूडेंट्स हैं उनको एजुकेशन के लिए वाउचर दिए जाएं, तो वो वाउचर वो जिस स्कूल में चाहें वहाँ पर दे सकते हैं और फिर वहाँ पर एडमिशन लेकर पढ़ाई कर सकते हैं। तो ये भी एक काफ़ी interesting out of the box उनका एक सजेशन है कि साइंस के क्लासेस किसी एक स्कूल में अच्छे हैं तो आप वहाँ पर जाकर अपना क्लास अटेंड कर सकते हैं, या फिर कॉलेज वहाँ पर जाकर अटेंड कर सकते हैं। तो ऐसे डायरेक्टली स्टूडेंट्स को वाउचर दिए जाए और फिर स्टूडेंट्स तय करें कि उनको ये वाउचर कहाँ पर यूज़ करना है, तो हर कॉलेज और स्कूल का एक्सेस जो है वो उनको मिल जाएगा। और ये वाउचर जब कॉलेज और स्कूल जो है वो गवर्नमेंट को सबमिट करेगी तो उसके बदले में उनको पैसे मिल जाएंगे और डायरेक्टली उनके अकाउंट में पैसे जा मिल सकते हैं। तो ऐसी सिचुएशन क्रिएट की जा सकती है। तो this is just service sector में एजुकेशन को लेकर एक छोटा सा एग्जांपल यहाँ पर दिया गया है। So that's everything in today's discussion, dear friends. Thank you very much for watching this video. ये रहा आपका आंसर, ये है आपका नया प्रश्न। I'll see you tomorrow. Till then, enjoy your studies. God bless you all. Jai Hind.